माहिस फाशना लाइफस्टाइल आपने थम्नेल देखे तो जानी चुके हो कि क्या बन रहा है तो चलिए जदा टाइम वेस्ट ना करते वे चलते हैं रेसिपी के तरफ महारास्टियन स्टाइल मसाला वांगा तो इसके लिए लगेंगे बैगन छोटे वाले अलु कट्किया इसमें अधर पीजम, सबसे पहले जांएते की बैगन को फॉर्ड़ीं करते हिनल नारमल तरिके से पाराइत है नवहां चुंहा रहा है आप वीजम, पार बलड़ा झाल जांए dal ना क kalo आना है बदया paste हैißtति बहना हुल कर लिए तो बन भॉलकेट शाइंस नई लगाना या तो यह बहुत टेस्टी बनने वाली मसाला वांगा है मायरास्टियन स्टाइल में वह भी माही के हाथ होगा तो चलिए अब हम इसमें आलू को भी फ्राइ कर लेंगे आलू को भी ज्यादा पकाना नहीं है मतलि या अब इसमें फ्राइ करिखे दार नहीं में अपा लेकिस करें जाएगा है जहत नहीं हम हम ऌरेका पका लेता जाये खितरू कर लेंगे कड़ी के बाहर और बैगन और आलू काम रख देंगे थोड़ा साइड में और पिर जो ऑइल बचा है उसी में हम कर लेंगे सब्जी की तयारी तो चलिए अब उसी में हम डाल रहे हैं एक चोटा चम्मा जीरा जीरी के बाद मैंने डाला इसमें दो तेज पता चोटा वाला एक प्रेंगे तन की चमच है आडरने कव्णास का पेस्ट इसमें अच्छी तरीके से फराइ करेंगे फ्रेंट्स अजरी टेस्ट आज पोस्ता में यह साइड अगर अच्छी तरीके से पो तकमा आपसे साइख से में तो पेस्फ़ानना य थो 7वें बाद आपसे ले सकते हैं, हादा चम्मच हल्दी, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच गोड़ा मसाला, स्वादनुसार नमक, और होमेट जो मैंने बनाया था गरा मसाला, वो मैंने एक चम्मस डाला है, तो यह हमारी मसालेदार सबजी बनने वाली है, एक दम टेस्टी सी, मसाले माला पुरा देते हैं, टमार्टर एंपड़ाई, और निजरा लेक्वादमार के साथ, इसे अमें आची तरीके से पकाना है, मतलब भोलत्शा बमट मैने पहले हपी कि मसाले जितना जड़ा पकते यदे च Georgia देति है तो मसाले को में भीी यूरी अच्छी तरीके से विक्स कर लेना है आपकें लिटकाने यहां सब्छान wh univers क्योंकि मग्यूर्ज देखे कर दो केंने लिटेकर मसाल कंसे में तरीकेशत ची उठिक है अब हम इसमें अमारा पक चुका है तो हम सारे बैगन इसमें डाल देंगे और जो आलू तला था भी आम इसमें मिक्स कर लेंगे फ्रेंणस मुझे बताना कि आपको यह रेसीम क्या लगा गी है और अब तकnant अपने मेरे चैनल को अपनी अपस्क्राइब नहीं कि था की आने वाले वीडियो स्क नोटिकेशन आपको सबसे पहले मिलें वीडियो को लाइक करें और शियर करें 2त अब से अपनी नेक्स रुडियो के साथ तब तक के लिए बाई बाई एकदम टेस्टी जी सबजी रेडी है खाने के लिए